अस्सलाम वालेकुम। आज हम Sindh Text Book Board की बुक सेवन की एक्सरसाइज नंबर 10.1 देख रहे हैं, जो कि ज्योमेट्री के बारे में है और बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है। मुझे तो एक्सरसाइज पर्सनली बहुत पसंद है, उम्मीद है आप लोगों को भी अच्छी लगेगी। तो सबसे पहले तो कुछ कॉन्सेप्ट समझ लें, फिर हम ये एक्सरसाइज शुरू करते हैं। <clears throat> Angle किसे कहते हैं? जब भी दो लाइंस आपस में इंटरसेक्ट करती हैं, यानी मीट करती हैं कहीं भी किसी पॉइंट पे, तो कुछ उनके बीच के एक सर्कुलर एंगुलर डिस्टेंस को जो है वो एंगल कहते हैं। इस तरह से जो नापा जाता है और उसको नापने के लिए जो आला हम यूज़ करते हैं उसको प्रोटेक्टर कहते हैं, आप लोग डी भी कहते हैं। और डी पे कुछ डिग्रीज बनी हुई होती हैं, नाइन्टी, यहाँ से ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, फिर one ten, one twenty, one thirty. तो ये ज़ीरो से लेकर वन एट्टी तक प्रोटेक्टर नापता है। लेकिन डिग्रीज जो टोटल हम नापते हैं तो एक सर्कल को हमने थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी डिग्रीज़ में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। फिर वन एट्टी से करते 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 यहाँ टू सेवेंटी तक आ जाता है, फिर ये करते करते ये थ्री सिक्सटी तक आ जाता है, ठीक है। तो दो लाइंस जब भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं, टच करती हैं, तो उनके बीच में कुछ एंगल्स बनते हैं, ठीक है जी। और नॉर्मली चार, दो लाइंस जब पूरा पूरा इंटरसेक्ट करेंगी तो चार एंगल्स बनेंगे। हर वो एंगल जो किसी लाइन पे इस तरह से हो कि उनकी कोई एक आ, एक आर्म, ये आर्म कहलाएगा यहाँ पे, उनका कोई एक आर्म जो है वो शेयर्ड हो, तो वो दो एंगल जो हैं वो एडजेसेंट एंगल कहलाएंगे। बराबर बराबर एडजेसेंट कहते हैं, बराबर बराबर को। इस सूरत में ये दोनों एडजेसेंट भी हैं, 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 ठीक है। मुख्तलिफ तरह से आप देख सकते हैं। और ये एंगल और ये एंगल अपोजिट कहलाते हैं। जब दो लाइनें एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं कम्प्लीटली, तो उनके एंगल्स जो बन रहे होते हैं उनमें से इस एंगल और इस एंगल को अपोजिट कहेंगे, इस एंगल और इस एंगल को अपोजिट कहेंगे, ठीक है। दूसरी बात, अगर दो एंगल ऐसे एडजेसेंट हों, दो तीन एंगल इस तरह से एडजेसेंट हों कि लेट सपोज़ ये फोर्टी हो और ये फिफ्टी हो के डिग्रीज़ में, कि इन दोनों का सम जब हम करें तो वो मिला के नाइन्टी आता हो, तो ऐसे दो एंगल्स को हम क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। और ऐसे एंगल्स जो इस तरह से एडजेसेंट हों कि उनको जब हम सम करें तो उनका सम जो है वो आता हो वन एट्टी, तो ऐसे एंगल्स को कहते हैं सप्लीमेंट्री एंगल। तो ये कुछ बातें आपको याद रखनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊं कि जो भी अपोजिट एंगल होते हैं, जब दो लाइन एक दूसरे को क्रॉस करती हैं तो हमेशा अपोजिट एंगल सेम होते हैं। अगर ये नाइन, ये 110 होगा तो ये भी 110 होगा, अगर ये 70 होगा तो ये भी 70 होगा। ये बात आपको याद रखनी है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि जनाब दो एंगल्स हैं, बहुत मुश्किल सवाल है, बताएं एक 45 है, बताएं दूसरा कितना होगा अगर ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं इसका मतलब है कि उनका सम ए प्लस बी का सम जो है वो 90 आने वाला है। जब उनमें से एक 45 है तो दूसरा कितना बचेगा, माइनस करके देख लें, 45 बचेगा, तो हम बता सकते हैं कि 45 है, ठीक है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये, फिर हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे, बहुत आसान एक्सरसाइज है, बहुत ईजी है। दूसरी बात ये कि इन एंगल्स को पढ़ते कैसे हैं। इन एंगल्स को पढ़ा ऐसे जाएगा कि हम इनके जो मुख्तलिफ़ पॉइंट्स हैं उनको कुछ नाम दे देंगे। इसको ए कह देंगे, इसको बी कह देंगे, बी, इसको सी, इसको डी, इसको ओ कह लेते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, ये ए बी सी डी कहना ज़रूरी नहीं है। और इसको ऐसे एक लाइन में बना देता हूँ, इसको एफ़ कह देते हैं। तो अगर ये ओ है पॉइंट तो हम इस एंगल को बोलेंगे एंगल, एंगल का, का, का ये साइन होता है, angle A, angle A O F. कभी कभी इस पे ओ पे छोटा सा एंगल भी बना देते हैं ताकि पता चले कि एंगल ओ पे बन रहा है, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे एंगल एफ ओ बी, इसको कहेंगे बी ओ सी, इसको कहेंगे सी ओ डी, ठीक है। तो इस तरह से मुख्तलिफ एंगल्स के हम नाम कॉल कर सकते हैं। अब सवालों पे आते हैं। सवाल बड़े इंटरेस्टिंग से आसान से हैं। पहले सवाल में तो पूछ रहे हैं names of all the adjacent angles shown in figure 1। अब फिगर 1 में कौन कौन सा एडजेसेंट एंगल है? Q, sorry, Q O R is adjacent to R O S. Q O R, angle Q O R is adjacent to R O S. इसको एस ओ आर भी बोल सकते थे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसी तरह से angle R O S is adjacent to angle S O P.
तो हमने Adjacent एंगल बता दिए। क्वेश्चन नंबर वन ख़त्म हो गया। क्वेश्चन नंबर टू पूछे write all parts of the supplementary angles from figure two. इसमें कौन कौन से पार्ट्स हैं सप्लीमेंट्री एंगल में? सी ओ बी हम लिखेंगे, angle C O B and angle C O D and angle D O A, ये सब एंगल जो हैं वो सप्लीमेंट्री एंगल कहलाते हैं, क्योंकि ये सब मिलके क्या बना रहे हैं, ये सब मिलके वन एटी बना रहे हैं। <clears throat> इतनी आसान सी बात थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है जी, बताइए अगर M O N, M O N पूरा मिला के वन थर्टी है और एम ओ पी फिफ्टी है, तो बताइए पी ओ एन कितना है। <clears throat> कितना आसान सवाल है कि जब टोटल सम तो हम लिखेंगे subtract, P O M angle P O M from angle M O N which is 130 minus 50 which is equals to 0। तेरह में से पाँच गए आठ बचे, so angle P O N is equals to eighty degree. इतना आसान सवाल था। बताइए अगला सवाल है कि अगर एक एंगल 49 है तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कितना होगा। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में टोटल सम कितना आना चाहिए, 90। तो उसको 90 करने के लिए कितना बाकी है, 49 प्लस 150 और 40, तो ये 41 होगा। 62 को 90 करने के लिए कितना बाकी है, 8 जमा करेंगे तो 70 हो जाएगा, तो 28, 6 और 3 36, बाकी आप खुद फिल कर लीजिएगा। Write the measurement of supplementary angle. अब टोटल 180 चाहिए, अगर एक एंगल 100 है तो दूसरा कितना, एक एंगल 80 है तो दूसरा कितना होगा 100। एक 132 है तो उसको 140 करने के लिए 8 चाहिए और फिर 80 करने के लिए 40 चाहिए, तो 48। 49 में, अ, 1 चाहिए 50 करने के लिए और 50 माइनस कर दें तो 140 बचता है, तो 141 होना चाहिए। तो 180 में से इसको माइनस कर दें, बस पता चल जाएगा कि कितना है। तो आंसर आ रहा है 1, सॉरी ये गलती हो गई ना मुझसे, अच्छा हुआ मैंने चेक कर लिया। तो ये हो गया सात में चार गया तीन बचे, ये 131 है। ठीक है भाई, तो इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर लीजिए। आगे चलते हैं, थोड़ा मिटा लेते हैं, ज़्यादा हमने लिख लिया इसके अंदर। नेक्स्ट है जी हमारे पास लुक, अच्छा बाकी आप खुद पूरे कर लीजिएगा। Look at figure 4, write the measurement of all the pairs of vertically opposite angle. Vertically opposite angle ये रहे और ये रहे।
Write the measurement of vertically opposite angle. अब कितना मज़ेदार सवाल है, देखें मैंने आपको बताया था अगर ये 55 है तो ये भी क्या होगा, 55 डिग्री होगा। और आपको पता है एक स्ट्रेट लाइन अपने ऊपर 180 डिग्री रखती है। अगर ये 55 है तो यकीनन ये रिमेनिंग ऑफ द 180 है, तो 180 माइनस 55 करके देखें कितना होता है। ये 5 बचा, ये 2 बचा, ये 125 बच गया, तो ये 125 होगा। जब ये 125 है तो इसका वर्टिकली अपोजिट कितना होगा, सेम 125 होगा, क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल सेम होते हैं। इतना आसान सवाल था। अच्छा आगे चलें जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि find the measurement of the unknown angles. Unknown angles बताइए इन द फॉलोइंग ट्राइंगल्स। अच्छा जी, ये देखिए आप, ये एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर टोटल एंगल्स 180 होते हैं। जब एक एंगल 125 है तो दूसरा कितना होगा, 5 जमा करेंगे तो 130 हो जाएगा और 50 जमा करेंगे तो 180, तो ये 55 हो जाएगा ये वाला एंगल। एक ट्राइंगल के total sum, total angles in a triangle, total sum of all the internal angles of a triangle is 180। बात समझ आ रही है? किसी भी ट्राइंगल के इंटरनल एंगल्स का टोटल सम 180 होता है। एक 90 आ गया, एक 55 आ गया, 90 और 55 बना 145, जबकि टोटल 180 होना चाहिए था, तो 180 में से 145 माइनस करें, बचता है 35, तो ये 35 ही होगा। यूँ हम एंगल्स को कैलकुलेट करते हैं। कितना इंटरेस्टिंग है। अब ये पूछ रहे हैं इसमें बताइए। अच्छा ये find the measurement of the unknown angles in the following triangle. Triangle के अंदर के एंगल पूछ रहे हैं, अंदर के तो बहुत आसान है। जब ये 38 है, देखें दो लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो ये वर्टिकली अपोजिट ये भी 38 होगा। ये 38 है, ये 62 है, तो जो रिमेनिंग होगा 180 में से माइनस करके आ जाएगा, क्योंकि ट्राइंगल के सारे एंगल्स मिला के 180 बनता है। तो 62 प्लस 38 ये हो गया 100, तो रिमेनिंग कितना बचा, 80 बच गया। ट्राइंगल के सारे एंगल्स पता चल गया हमें। वैसे तो हम यही बता सकते हैं कितना है बहुत आसानी से। वो कैसे बता सकते हैं, जब ये दोनों मिलके 180 बना रहे हैं, यानी एक स्ट्रेट लाइन पे दो एंगल्स हैं, सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, तो जब 180 में से 38 माइनस करें पता चल जाएगा रिमेनिंग कितना है, तो 142 आ रहा है। तो फिर जब ये 142 होगा तो ये भी 142 होगा, क्योंकि दो स्ट्रेट लाइन इंटरसेक्ट कर रही हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स सेम होते हैं, है ना आसान। बताइए अब इसमें से ट्रू ब्लैंक में से सेलेक्ट करना। If an angle is equal is equal to its complement then it its measure is कितनी। अगर दो एंगल कॉम्प्लीमेंट हैं और दोनों बिल्कुल बराबर हैं तो इसका मतलब है अगर कॉम्प्लीमेंट एंगल 90 होते हैं, 90 को दो बराबर टुकड़ों में तोड़ें तो क्या आंसर आएगा, 90 को दो बराबर टुकड़ों में तोड़ें तो 45 आंसर आएगा, 45 इज द आंसर।
नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if an angle is equals to its supplement. अब ये तो आप खुद बताइएगा, जैसे मैंने 90 से किया था वो 180 से करके देखिएगा। Supplement of an angle is dash angle. Supplement of an acute angle, acute का मतलब होता है 90 से कम। अगर दो एंगल सप्लीमेंट एंगल्स हैं और एक एंगल 90 से कम है, एक एंगल 90 से कम है, तो लाजमन दूसरे एंगल को 90 से बड़ा होना पड़ेगा, तभी तो वो टोटल मिलके 180 बनेगा। तो जो 90 से बड़े एंगल्स होते हैं उनको ऑब्ट्यूज एंगल कहते हैं। इसी तरह से if an angle of a pairs of supplementary angle is right angle then the other angle is supplementary angle का मतलब 180 होता है, सप्लीमेंट्री एंगल का 180 होता है। तो अगर एक 90 है तो दूसरा कितना होगा, खुद ब खुद आप समझ सकते हैं कितना होगा कि वो भी 90 होगा, और 90 को राइट एंगल कहते हैं। Each angle of a pair of supplementary complementary angle is dash, each angle of the pair of complementary is dash angle. जब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल देखें तो टोटल ही 90 हैं। अब इसमें जो भी दो एंगल कर लें, जैसे भी कर लें, 90 से कम ही होंगे, और 90 से कम जब होंगे तो वो एक्यूट एंगल कहलाएंगे। बात समझ आती है। One of four angles formed by the two lines intersecting each other is right angle. अब देखिए दो लाइन इंटरसेक्ट कर रही हैं ऐसे कि उनमें से एक तरफ 90 बन रहा है, एक तरफ भी 90 बन गया दो लाइंस का, एक तरफ भी 90 बन गया, तो फिर क्या होगा, एक तरफ भी 90 बन गया तो ऑटोमेटिकली सब कुछ 90 बनना पड़ेगा। देखिए जब ये 90 होगा तो ये भी 90 होगा, तो फिर ये भी 90 होगा और ये भी 90 होगा। ठीक है, तो इतना आसान सवाल था, इतनी इजी क्वेश्चन से होपफुली आपको समझ में आ गए होंगे। अब शाबाश, अब जल्दी से एक्सरसाइज कंप्लीट कीजिए। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफिज़।